आज इस खुशी के मौके पे मनीश जी की और जैन साब की बड़ी याद आ रही है वो भी अगर होते तो हमारी खुशी में और चार चांद लग जाते वो संघर्ष कर रहे हैं देश के लिए हम सब के लिए इस वक्त देश की सारी राष्ट्र विरोधी ताकतें जो इस देश का भला नहीं चाती जो इस देश की तरक्की नहीं चाती वो सारी ताकतें मिलके आम आदमी पार्टी का विरोध कर रही है मनीशिस हो गया क्या कसूर है कल में एक उद्गाटन करने गया था इस्ट विनोद नगर में एक स्कूल में सरकारी स्कूल है सरकारी स्कूल है और उसमें फ्रेंच पढ़ाई जाती है जर्मन पढ़ाई जाती है Spanish पढ़ाई जाती है Japanese पढ़ाई जाती है मेरी पढ़ाई हिसार के सबसे बड़े प्राइवेट स्कूल में होई थी हमारे स्कूल में भी ये सारी चीज़े नहीं पढ़ाई जाती थी बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों में नहीं पढ़ाई जाती आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों के अंदर वो शक्षा दी जाती है तो मनीश तसोधिया का कसूर था कि उसने गरीबों के बच्चों को सपने देखने सिखाए कि सपने देखो, बड़े बड़े सपने देखो, उनको पूरा करने का जज़वा रखो यह कसूर थामने सिसोदिया का 75 साल से गरीब का बेटा गरीब रह जाता था क्योंकि अच्छी शीक्षा नहीं मिलती थी उनको उसने सपने दिये उनके सपनों को उसने पर दिये और ये सारी राष्ट्र विद्हर्विरोधी ताकतों उने मिलके मनी सिसो दिया को जेल के अंदर डाल लिया जैन साब का क्या कसूर था उनका कसूर था कि अगर इस देश के अंदर कोई भी पैदा हो उसको अच्छा इलाज मिलना चाहिए यह गरीब हो चाहिए अमीर हो गरीब आदमी हो तो इसका मतलब यह नहीं कि वो रूलेगा वो कॉरिडोर में पढ़ा रहेगा उसको दवाई नहीं मिलेगी उसको इलाज नहीं होगा अच्छा इलाज कराएंगे सबका अच्छा इलाज कराएंगे सरकार कराएगी इलाज अच्छा यह कसूर था सतिंदर जैन का उसने सपना देखा था देश के लिए सारी राष्ट्र विरोधी ताकतों ने मिलके उसको बिचारे को जेल के अंदर डाल दिया लेकिन बिचारा नहीं है वो भगत सिंग का चेला है तो ये सारी राष्ट्र विरोधी ताकतें आम अदमी पार्टी को रोकना चाहती है लेकिन उपरवला हमारे साथ है किसी के हिम्मत नहीं है, मैं खमेशा कहता हूँ, only one can stop the idea, उस टाइम इस काम.